और राइट तो अभी IP Camera Installation के बारे में आपको बता रहा हूँ इसको NVR बोलते हैं, क्या बोलते हैं? NVR! NVR, Network Video Recorder यह हमारा Project Series का NVR है, Single RJ45 Mode इसमें है चलिए सबसे पहले, एक यह system आपको लेता है जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, NVR selection का parameter क्या है? कितना camera लगाना है? How many camera you want to install? This is the first parameter 4 camera लगाने, 4 चानल का NVR लोगे 8 camera लगाने, 8 channel का NVR लोगे 16 camera लगाना, 16 channel का NVR लोगे उससे भी important जो factor है NVR selection की रहे वो क्या है? bandwidth कितना bandwidth का NVR लेंगे आप This is completely depend on the how many megapixels camera you are going to install उसी से bandwidth generate होगा bandwidth, कितना bandwidth आ रहा है? वो एक formula था, calculation था जो मैंने आपको बता दिया हूँ Okay, उसके बाद आपको लेना होता है एक network switch यह देखिए, यह network switch है यह POE और non-POE दो category में मिलेगा आपको मेरे पास इस वक्त कौन सा है, बताइए POE switch कौन सा है? और इस वाले switch को क्या देखिए दोनों में फर्क क्या है? इसमें देखिए इसमें देखिए वो POE और डाटा दोनों को कर्रस्पॉंट करेंगे और आगे के दो पोर्ट सिर्फ डाटा के लिए है अब लिंक पोर्ट है यहां से आप network cable निकाल कर कहां कहां लड़ा सकते हैं राउंटर आप या फिर और आगे आपको expansion करना है network switch लगा कर उस पर भी आप connect कर सकते हैं Got it? समझ आया? अब मैं आपको example के लिए जो प्योई है उसको प्योई पर connect कर रहा हूं जो नॉन प्योई है उसको नॉन प्योई पर connect कर रहा हूं देखते जाहिए connection बहुत ही आसान है IP camera का installation आज मैं आपको एकदम basic installation बता रहा हूं इसके आगे जो level होगे उसमें wireless camera को कैसे network video recorder पर connect करना है वो बताएंगे optical fiber media converter optical fiber cable इसके तुरू कैसे data चलता है वो बताएंगे इसके आगे फिर relay और automation बताएंगे बहुत कमाल के चीज़ है relay and automation उसमें NVR को mobile पर connect करेंगे जैसे CCD आप देखते लाइब वैसा देखके उसके अलावा और क्या क्या कर सकते है relay and automation के तुरू हम mobile phone से यह fan को control कर सकते हैं पंखा बन चालू कर सकते हैं इलेक्ट्रो-magnetic lock को हम लोग control कर सकते हैं हम लोग light on-off कर सकते हैं हम बड़ा सा कोई industrial siren लगा के उसको on-off कर सकते हैं यह तमाम चीज़े relay में आप सीखेंगे next day के class में आप सीखेंगे आज मैं आपको basic installation बता रहा हूँ और IP camera में जो installation होता है देखिए networking based काम है दो पार्ट में इसको divide कर दीजिए सबसे पहला काम right connection सही connection आपको करने आना चाहिए सही connection के बात बारी आती है right IP address की सही IP address दिलाना right IP address assigning right IP address दिलाना होता है IP camera, NDR और अगर network में अगर आप कोई server बनाना है या फिर आपका laptop या computer या उसी land mail लेना है एक range में तो main जो primary हमें main fundamental होगा main IP camera को IP देना होगा वो compulsory रहेगा IP camera को IP assign करना ये compulsory रहेगा और NDR को IP address देना वो compulsory रहेगा बागी के जो device होते है mobile phone, laptop, आपका जो computer वो automatically router के दुरूप DSTP से IP ले लेता है वहाँ आप configure नहीं भी करोगे तो भी चलेगा that will be okay and fine but the mandatory is configuration of IP address to the IP camera and to NDR DSTP के दुरूप कभी भी IP camera को या NDR को IP ना दिलाए automatically वो IP लेगा range आपको नहीं वहाँ में मिलेगी ठीक है और अगर वो camera restart होता है या NDR या router restart होता है तो बहुत जादा chance है कि वो IP camera unlink हो जाएगा no link show करेगा ठीक है क्योंकि वो IP address change कर देता है और change करने के बाद में NDR के interface पे वो log out हो जाता है फिर बात में वापस से आपको search करके add करना पड़ता है और उसको login करना पड़ता है इससे बहतर यह है कि IP camera की IP address आप static कर दे DSEP से untick कर दे उसको static पे रखे चलिए शूरू करते हैं यह एक PUE network switch है यहां से मैंने यह cable connect किया और यह मैंने इसको connect किया यह on हो गया देखिए हो गया यह on अब मैं next step कर रहा हूं देखिए यह नेटवर्क switch regular है यहां से मैं जितने भी regular cameras है वह connect करूंगा इसके लिए इन दोनों में से कोई भी data code का में use कर रहा हूं यहां पर एक पहले connection अच्छे यह से करके नेटवर्क family बना लेंगे कि कि आप लोग क्या किये थे कि non-pue camera भी port पर लगा दिये थे तो वो port है वेस्ट हो जाएंगे प्योई camera का लगाएंगे आप यह का लगेगा बताओ data पर लगाओ यह रेगुलर स्विच्छ पे लगाएं यह यहां पर connection खताम हो गया इसको पावर अप करके on लगा हुआ इन दोनों को पावर दे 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 ताकि यह चादू हो जाए इसको अन कर देते हैं यहां हो गया यह केबल नेटवक स्विच से इन वियार पर जाएगी वाला भी यूज कर सकते या फिर न वाला भी क्योंकि दोनों में डेटा पोर्ट्स जो है वह खाली है अविलेबल है चाहे तो यहां से वायर निकालके यहां डाले आप इन वियार पे पर भी ओन है इसका भी ओन है अब यहां पर मैं BGA केबल HDI केबल लगा देता हूं किसका किसका स्विच का पावर आप है इसका मैंने पावर आप कर दिया वेट पार फ्यू सेकेंद करें पावर एंटर रीफरेश के बटन पे क्लिक करें कि और यहां पर आपने 1 फे क्लिक करके आड के बटन क्लिक करना है आपको रीमोड कर देता हूं क्लिक remote device ip search click click add यह दोनों camera यहां पर click होगे और इसको हम यहां पर click करते हैं और इसका जो में पास्वर्ड है वो क्या है ए बीसी डी डी डालके इसको लॉगिन ले रहे हैं यह दो केमरे लॉगिन आ गया है अब इसका देख लें पर यह केबल आपने तहां लगाई है रिगलर शुच पर इसका लिंग भी फ्रॉपर आ रहा है और यहां से हमने केबल तहां कि ट्वेंटी एंद फिप्टी सिक्स ट्वेंटी एंद फिप्टी सिक्स इसको मैं रिस्टार्ट कर दिया हूँ यह रिस्टार्ट कर दिया हूँ जब तक मैं आपको डायरेक्ट आपी कैमरे को कैसे को बता रहा हूँ जैसे यह कैमरा है एक्विजन का मुझे अगर इसका आईपी अड्रस चेंज करना है तो मैं कैसे करूँआ हाउँ टू चेंज आइपी आइपी आड्रस बहुत ही आसान है घ्याल दीजिए सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि यह जो आईपी कैमरा है इसका आईपी एड्रस क्या है तभी आप चेंज कर पाएंगे बहुत ही आसान तरीका है यह फाइंड आउट करने का सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करें लगा कि यहां कर रहा हूं में अच राउटर से सिंपनेक्टन होना चाहिए तो फिर आप एक चीज यह बिकर सकते हैं कि यहां से केवल लैप्टॉप पर साथ कनेक्ट कर सकते हैं network किसी भी तरीके से आपका connect होना चाहिए या तो आप network switch से cable laptop के साथ connect करें या फिर network switch से cable आप router के साथ connect करें और router से आपका laptop connect करें कोई भी condition में आपका camera यह network family में find होगा ठीक है? So let's start तो मैं इसी network family में इसको connect कर लेता हूँ एक पहले तो मैं land cable ले लेना हूँ और उससे मैं आपने router को switch से connect कर लेता हूँ So let's see how to do यह मैंने network cable ले लिया हूँ, देखिये जितनी जर्वों ते उतना ही रखते हैं अब यूगा अब यूगा लेके लिए यहां तक सबको समझ में आया? यहां सब दो आदो इसका पाव रहा हुआ है यह भी आँ हो गया है यह भी आज रहा है जब तक इसको कनेक्टर लेता हुआ है पक्रिए यह सब्सकिल है यह मैं कर सकते हैं यहाँ पर खुट सारी हुए है और मैं इसको कनेक्टर मेन राउटरचंट है मेन राउटरं से हमारे oh also यही स्विच्ट से एं कैमरा और अब बोनुके सर यह स्विच्ट से नहीस कनेक्ट tot किसको ऐसा confusion होना है यह यह और यह एक ही होना इसके data network switch port से यह connect हुआ तो एक ही हुआ ना तो अलग कैसे हुआ इस इन थे अटार इंपाइड तो और सो हो रहा है यह दो अलग device है ठीक है प्रक्राइब आपको दिखा दिया है यह यह बेसिक ना यहां तक क्या था बेसिक यहां तक बदा रहा हूं आपको बदा रहा हूं अब यहां पर मैं एक कैमरे को लिया हूं के कैमरे को और इसको मैं इसका मैं आइडर्स चेंज करूंगा ठीक है तो कैसे हो रहा है वह आप देखिए हैं सबसे पहले आपने सब्सक्राइब करना है यहां से देखिए मैं आपको बता रहा हूं यहां पर करके सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें इसके डिपी टूल यह एक्विजन का एप है ऐसे डीपी ठीक है यह टूल के तूल आप इसके कैमरे के आइप अडर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं तो यहां पर मैंने क्लिक दिया है डन अब देखिए यह सॉफ्ट्वेवर पर यह कैमरे डिटेक्ट हो जाएगा अपने आप कि अ कि सब लोग को दिख रहे हैं मैं इसको यहां रख देता हूं मैं करेक्ट कर देता हूं इसको मॉनिटर के साथ है कि यहां से लिंक का रिप्लाई आ नहीं रहा है यह केबल हम चेक कर लेता है कि क्या इस केबल पर कोई प्रॉब्लम नहीं है कि यहां से लिंक का रिप्लाई आ नहीं रहा है यह देखिए यह केबल पर प्रॉब्लम लग रहा है ना यहां पर लाइट भी गलो नहीं हो रही है एक बार वहां से मैं चेक कर लेता हूं वहां पर बताईये मुझे लाइट इडलो हुआ उस रावतर के इसकोड है यह आज है फोटिभाइ क इक्टर के फॉल्ट है इसको मने उसरा बेना आ देता हूं वह अधिस दीप कोशा है। एम आपने कोशाए। यह अधिए को में आपने कोशाए। अब लाइट गलो हो गया? इस हो गया, एक मन अनेक्टेट अनेक्टेट सब्सक्राइब यह क्या हो वारी स्टाट हो गया? नो प्राबल इसका find out कर रहा हूं मैं, ध्यान दीजिए दोनों network switch on है, camera आपना switch पे है यह देगे, IP camera का IP address यहां पर detect हो क्या आगया cable change किया, उस cable में fault था देखिए IP camera का IP address है, detect हो क्या आगया? शो कर रहा है सभी को आप लोग देख पारें सभी लोग यह IP camera का IP address यहां detect हो क्या है, automatically यह detect हो जाएगा, refresh button दबाने के बाद, अब देखिए, इसका मैं IP address चेंज कर रहा हूं, ठीके, दो काम यहां पर मैं आपको करके दिखा लेता हूं, एक तो IP change कैसे होता है, वो मैं आपको बता देता हूं, और दूसरा, विदाउट NVR अगर किसी IP camera को direct laptop में connect करना है, तो वो कैसे होता, वो भी मैं आपको बता देता हूं, दोनों बाते हैं यहां पर मैं आपको बताऊंगा, ठीके, ओके, लैट स्टार्ट, थोड़ा सा camera जूम करेके नजदीक ले रहेते हैं, इसको पकड़ो और थोड़ा सा नजदीक लेना, clear दीके वैसा, ठीक है, थोड़ा जूम बगेरा करना है, तो यहां से आप कर सकते, यहां पर करके दिखा रहा हूँ, एक तो IP address कैसे चेंज करते हैं, IP camera का, यह IP camera है, एक विजन का, थ्रू इट्स IP address, ओके, यह इसका by default IP है camera न, 192.168.0.56, यह इसका by default IP है, इस default IP से आपता camera जिटी है, यहां पर login है, यह आपता camera इस default IP से यहां login है, 192.168.0.56, correct, अब मैं इटा IP address चेंज करके दिखा, यह आप जाता है, यह आप देखेंगे, यह camera फिल लॉग आउट हो जाएगा, अक्सर आप लोग देख पार है आप, यह camera login है, यह camera login है, अब मैं इसका IP address चेंज करूँगा है, यहां से, तो यह automatically log out हो जाएगा, अक्सर आप लोग DACP पर यह camera को छोड़ देते हैं, automatically IP जब आप दिलवाते हैं, DACP के दूप, तो क्या होता है, कि जब IP address चेंज होता है, तो automatically camera unlink हो जाता है, मतलब वो log out हो जाता है, क्लियर दिए, ठीक है, जाल आईए, मैंने उस बड़े display पर connect कर दिया हूँ, देख पा रहे हैं हम लोग, अब देखिये, अब देखिये, मैं इसका IP address चेंज करना हूँ, आपको सिर्फ यह टिक लगाना है, टिक लगाकर इसका जो original password है, camera का वो आपको put up करना है, camera का password है, A, P, C, D, at the rate 123, यह इस camera का original password है, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर क्या किया, इसको टिक किया, camera का original password यहाँ पर डाला, और अब मैं इसका IP address चेंज करना हूँ, ठीक है, और चेंज करने का जो process था मैंने आपको अल्रडी बता दिया था, यह आप लोग कौन से class के network पर काम कर रहे है, C class, 253 maximum host इस पर connect होगा, ठीक है, क्योंकि number 1 router ने use कर लिए है, number 255 आप use नहीं कर सकते है, maximum 253, IP निकले की 253, IP camera या फिर जो भी है, mixed device, IP camera, NVR या जो भी है, 253, IP is equal to 253 devices, maximum you can connect over the C class, इसके आगे है, beyond 253 है, जैसे 300 IP camera, 500 IP camera, 1000 IP camera, then use the B class, आपको C class पर नहीं करना है, कोई भी तरह का subnetting, आपको B class पर करना है, अभी फिलाल C class की बाद कर रहे है, C class पर सिख रहे है, आप लोग तो उसके बारे में जाने है, मैंने आपको पैसा बताया ह उसी class पर, लास्ट की number की value आप चेंज कर सकते, अभी विलाल यहाँ पर कितना है, 56 है, for example मुझे इसको 61 करना है, 60 number इसको देना, 192.168, 0.61, तो पहले हम उसको ping करके check करेंगे, कि क्या number 61 available है, या फिर किसी device ने ले लिया है, so let's check through the cmd command, आपने cmd type करना है, और यहाँ पर ping करना है, ping space 192.168, 0.61, यह देखिए, reply आ रहा है, नहीं आ रहा है, reply, reply नहीं आ रहा है, देखिए, यहाँ पर क्या शोग करना है, destination host unreachable, destination host unreachable, मतलब यह IP address मौजूद नहीं है, unreachable, not reachable, range में नहीं है, यह IP के नंबर का, कोई भी device मौजूद नहीं है, इसको बिल्कुल कर सकते हैं, चलिए, तो मैं भी यहाँ पर 61 IP को assign कर देता हूँ, 56 को हटा कर मैं, 61 कर रहा हूँ, ठीक है, अब मैं इसको दिखिए, जिए, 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 मतलब हमारा IP address, अब हम आगे चलते हैं, देखिए, यह भी लॉगाउट हो चुका है, यह देखिए, यहाँ से यह फ्रेम हो गई है, और यह आपका लॉगाउट हो चुका है, यह देखिए, 56 नंबर यहाँ पर रेड हो चुका है, अब आपने क्या करने की जरुवत है, आपने या फिसको रिफ्रेश करें, या फिर आप इसको सिंपली, यहाँ से भी एडिट कर ले, क्या नया नंबर दिया है हमने 61 बहुत सारे सिस्टम इंडिगरेटर्स जो यूट्यूब पर सिर्फ वीडियो देखकर चोटा मोटा इंस्टॉलेशन का प्रोजेक्ट कर रहे हैं वो यही गलती करते हैं क्योंकि उनके पास कोई इंडेफ्स में ट्रेनिंग या नॉलेज नहीं होता है ठीक है तो मैं यही सजेस्ट करता हूं कि जैसे आप लोग काफी दूर-दूर से ट्रेवल करके आये हैं यह प्रैक्टिकल क्लास यह ट्रेनिंग सिखने के लिए वैसे सभी लोग आये और एक प्रोफेशनल बने और एक सिस्टमाइटिक जो एजूकेशन होता है स्ट सितना भी पॉसिबल है मैक्सिवम ट्राइब करते हैं कि बेस्ट दे लेकिन जो कोर्स यहां आके जो लोग करते हैं बहुत जादा उसकी फैक्टिव नेस होती है ठीक है और राइट तो जैसे मैंने आपको एक छोटा सा यह बताया कि कैसे सिस्टम इंडिकरेटर गलती करते ह आई पी पिपर चोड़ देते हैं और वो सही आई पी कैमरा ले लेता है उस वक्त तक तो आगारेट चलो हो जाते हैं बट वह कुँछ समय बाद श्पेशली जब री श्टार्ट होता है ना पूरा सिस्टम तो वो सारे कैमरे या कुछ डिस्पले से लोगां गाया ही और दि इस तरहीके से दो और ये तीर कैमरे मैं आपको अनेक करके दिता है तो मैंने आपको हिक्विजन का एक कैमरा था SADP टूल के तूर आईपी अटरस सर्च करना और उसको मोडिफाई करना बताया क्या आपको समझ आया मुझे बताईए क्या होता है सब्सक्राइब आपको दूसरा एक प्रैक्टिकल करना रहा हूं जिसमें हम आईपी कैमरे को डारेक्ली लैप्टॉप पर कनेक्ट करेंगे बिना एंवियर के भी आप ये चीज कर सकते हैं किसी भी आईपी कैमरे की आपको पता है तो आप बस कंप्यूटर या लैप्टॉप की वेब इंटरफेस में आईपी एडरेस डाले तुरत हुआ आईपी कैमरा या फिर एंवियर ये डियर जो भी है आपका कनेक्ट हो जाएगा कैसे करते हैं देखिए बड़ा डिस्पले लगा हुआ है यहां देख सकते हूं यहां देख सकते हूं वहां देख सकते हूं आईपी एडरेस बताइए कैमरे की क्या है 192.168.0.061 192.168.0.061 यह हमने कैमरे को यहां पर लॉग इन करना है मैंने यहां पर कैमरे का लोकलाइक ड्रस जो था वो पूटब किया और यह वेब इंटरफेस यहां पर अपियर हो गया पासवर्ट और यूजर नेम डालें यहां पर एड्मिंस का यूजर नेम है कैमरे कैमरे का पासवर्ट कई बार आप यह पासवर्ट यूजर कर शुके हैं तो यह बार नहीं बूल जाते हैं अब ड़े किती बिना एड़ीयार के हमारा एकिदी यह एंधर पर लॉड़ खिया fetchIGHT अब बोलें के सर NVR तो चल हुए है चलिए बंग कर देते है ये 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 मारा NVR बंग कर दिया अब बोलें के सर केबल तो लगा हुआ है ये ये केबल भी निचाल दियों बिना NVR के खड़ें भी मोमेट करें ये बिना बिना इंवर और अउड ये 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 यहां तक जो मैंने आपको बताया वह सब बेसिक है अब होलें कि ये बैसिक एडवांस क्या है एडवांस बहुत कुछ आईबी कैपरे में सीखने जैसा जैसे जैसे आगे क्लास बढ़े में लेवल बढ़े में आपको इंडेप्ट में लेके जाओंगा इसके फिलहाद आप यहां तक प्रैक्टिकल रिपीट करें जो मैंने आपको करके दिकाया है उसको आप रिवाइस कर में जादेज में लेकाई करें लेकी है जैसे जादेध्य।